गुड मॉर्निंग बच्चों, हमने आगे समझ लिया MORPHOLOGY OF FLOWERING PLANT में हम स्टार्ट किए थे रूट, और रूट में इतना समझ लिया कि जो रेडिकल से जो डेवलप होता है उसको हम टैप रूट कहते हैं, और अदर देन रेडिकल, रेडिकल के सिवा कोई और जगह से अगर रूट निकलता है तो उसको एडवेंटिशियस रूट कहते हैं। रूट का मेन फंक्शन क्या है? ये दो फंक्शन उसके मेन है। एक तो ज़मीन में से पानी निकालना यानी एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर, और दूसरा एंकरिंग। तो ये मेन फंक्शन है, और इसके सिवा जो कोई और अलग फंक्शन करता है तो उसको हम मॉडिफिकेशन के तहत देखते हैं। तो कौन-कौन से मॉडिफिकेशन टैप रूट में हैं ये देखेंगे, बाद में कौन-कौन से मॉडिफिकेशन एडवेंटिशियस रूट में होते हैं वो देखेंगे। तो टैप रूट में बेसिकली चार मॉडिफिकेशन पाए जाते हैं। एक तो स्टोरेज है, दूसरा रेस्पिरेटरी है, तीसरा नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन फिक्सेशन है, और चौथा है रिप्रोडक्शन। स्टोरेज माने स्टोरेज ऑफ फूड मटेरियल। अगर फूड मटेरियल बनाता है तो वो एक स्टोरेज करने की कोई जगह चुन लेते हैं। तो ये जगह अगर रूट को पसंद, अ, की जाती है, अगर रूट में स्टोरेज पाया जाता है तो वो मॉडिफिकेशन को स्टोरेज के फॉर्म में देखते हैं। और इसके नॉर्मली चार, अ, फॉर्म पाए जाते हैं। तो एक तो है कॉनिकल। कॉनिकल माने क्या? तो ऐसा कोन जैसा आकार है, इस तरह का अगर रूट मिले और यहाँ से छोटे-छोटे अगर रूट निकलते हैं, लेकिन ये वाला मेन टैप रूट है और ये वाला ज़मीन और ये यहाँ से सब उसके लीव्स ब्रांचेस वगैरह देखते हैं। तो ये वाला को कॉनिफॉर्म, ये ऐसा अगर स्ट्रक्चर मिले जे जो मोस्टली हमको कैरेट में पाया जाता है तो इसको हम कोनिकल बोलते हैं। दूसरा आता है फ्यूजीफॉर्म। फ्यूजीफॉर्म माने क्या? अगर इसको हम उसका टिप, ये वाला अगर टिप समझे, ये अगर ऊपर वाला उसको बेस समझे, तो अगर ऊपर से थोड़ा अलग कलर ले ले, चलो ऊपर से अगर ऐसे थोड़ा बेस हो, फिर बाद में ऐसा हो, फिर ऐसा हो बेस, और फिर यहाँ से अगर उसका लीव्स वगैरह निकलता हो, स्टेम निकलता हो, और इस तरफ का अगर रूट हो, ये वाला टिप है, तो ऊपर से थोड़ा नैरो, फिर वाइड और फिर एकदम से नैरो, तो इस टाइप को बोलते हैं फ्यूजीफॉर्म। और नॉर्मली हमको मिलता है रेडिश में। तो ये हुई फ्यूजीफॉर्म की बात। आगे हमने कॉनिकल की बात कर ली। अभी तीसरी बात करते हैं नेपीफॉर्म की। तो नेपीफॉर्म क्या होता है कि यही वाला रूट में बेस अगर थोड़ा नैरो हो, फिर एकदम से ऐसा बड़ा हो जाए स्ट्रक्चर और फिर से एकदम से शॉर्ट हो जाए, तो इस टाइप का अगर स्ट्रक्चर हो, फिर यहाँ से छोटे छोटे रूट्स निकलते हैं, तो इस टाइप के स्ट्रक्चर को हम नेपीफॉर्म बोलते हैं और ये हमको मिलते हैं बीट रूट में और यहाँ से लीव्स वगैरह निकलते हैं। तो इस टाइप के जो स्ट्रक्चर बनते हैं उसको हम नेपीफॉर्म बोलते हैं। चौथा है ट्यूबरस, मतलब इसका कोई फिक्स कोई भी शेप नहीं रहता है, इसमें एक पर्टिकुलर शेप फिक्स हो गया कि ऊपर से ब्रॉड है, ये बीच में से ब्रॉड है, ऐसा फिक्स हो गया। लेकिन जो ट्यूबर्स है, ट्यूबरस है, इसमें ऊपर से स्टेम वाला पोर्शन है और नीचे में जो मॉडिफिकेशन स्टोरेज के लिए किया गया है ऐसा ट्यूबर है, मतलब बीच में से चौड़ा भी हो सकता है, बीच में से हल्का पतला भी हो सकता है, यहाँ से चौड़ा भी हो सकता है, कोई फिक्स नहीं है। लेकिन इस टाइप के मॉडिफिकेशन अगर पाए जाते हैं तो इसको बोलते हैं ट्यूबरस। और टैप रूट में इसका एग्जाम्पल बनता है four o'clock plant, four o'clock plant. तो ये हुई अपनी स्टोरेज का मॉडिफिकेशन की बात। अभी बात करते हैं ब्रीदिंग की। तो रूट भी तो अपनी क्रिया करता है, उसको भी तो रेस्पिरेशन चाहिए, मतलब जो सेल्यूलर लेवल पे उसको जहाँ पे एटीपी की रिक्वायरमेंट बनती है वहाँ पे उसको रेस्पिरेशन मतलब ऑक्सीजन, ऑक्सीजन चाहिए। तो ऑक्सी ब्रेक, कोई भी फूड मटेरियल का ब्रेकडाउन करना है तो ऑक्सीजन चाहिए, तो ऑक्सीजन नहीं है तो क्या कैसे करेंगे काम। तो जैसे जहाँ जहाँ मार्सी एरिया मतलब वाटर लॉक्ड एरिया है, बहुत टाइम से वाटर लॉक्ड एरिया है जिसमें छोटे छोटे पॉकेट में भी पानी भर गया है, तो नीचे रूट तक पानी पहुँचने की कोई संभावना रहती नहीं है। तो उस केस में रूट है वो एक अपना लेटरल हिस्सा निकालती है बाहर, इस तरह से बाहर निकालती है और इस तरह से बाहर निकाल के एक अलग से न्यूमेटोफोर्स बनाती है। इसको न्यूमेटोफोर्स, यहाँ छोटे-छोटे होल्स रहते हैं, पोर्स रहते हैं, जिसको न्यूमेटोफोर्स बोलते हैं या ब्रीदिंग पोर्स बोलते हैं। तो ये टाइप के रूट्स जो होते हैं इसको ब्रीदिंग रूट्स बोलते हैं या तो रेस्पिरेटरी रूट्स बोलते हैं। और ये एग्जाम्पल इसमें एविसेनिया और सोनेरेटिया में है। तो ये थी अपनी रेस्पिरेटरी रूट की बात। अभी बात करते हैं नाइट्रोजन फिक्सेशन की। तो नाइट्रोजन फिक्सेशन में बैक्टीरिया के साथ कोई भी सिम्बायोटिक अरेंजमेंट उसकी रहती है। नॉर्मली जो FLOWRING PLANT है, जो कि आज हमारा टॉपिक है, एंजियोस्पर्म्स में तो बहुत सी है, लेकिन we are not, uh, discussing today angiosperm. आज हम जिम, uh, जिम्नोस्पर्म्स में तो बहुत है, लेकिन आज हम एंजियोस्पर्म्स की बात करेंगे तो ये हमको लेग्यूमिनेसी फैमिली में मिल जाएगी। लेग्यूमिनेसी फैमिली क्या है? लेग्यूमिनेसी फैमिली माने जो अपने दाल चावल, दाल जो खाते हैं वो सारे दाल है, चना है, फिर मूंग है, ये जो सारे दाल फैमिली से जो आते हैं, इस वो सारे प्लांट्स है उसको लेग्यूमिनेसी फैमिली से बिलोंग करते हैं। तो उसमें उसमें जो रूट का जो अरेंजमेंट है वो रूट अरेंजमेंट को एक नॉड्यूल्स बन जाता है, मतलब एक थिक पोर्शन बन जाता है। वो किस तरह से बनता है वो देख लेते हैं कि अगर यहाँ पे ये वाला रूट है, ये वाला रूट है, तो ये वाला रूट पे इस तरह से यहाँ पे एक थिक नोड बन जाता है, एक ये दूसरा नोड से यहाँ पे बन जाता है। ये रेड क्यों बनाया है वो मैं बाद में बताऊंगा आपको। और इस तरह के जो स्ट्रक्चर बनते हैं उसको हम नॉड्यूलेटेड स्ट्रक्चर बोलते हैं। ये थोड़ा एम्पलीफिकेशन करके, मतलब थोड़ा बड़ा करके देखते हैं इसमें क्या होता है कि ये रूट है और ये रूट हेयर है, तो यहाँ से बैक्टीरिया अंदर पहले इन्फेक्ट करना स्टार्ट करेगा और ये वाली लाइन बनेगा, बनाएंगे जिसको बोलते हैं इन्फेक्शन लाइन। और जैसे वो इसका कॉर्टिकल सेल के पास, मतलब जो उसके पैरेन्काइमेटस सेल है उसके पास अगर पहुंच गया, बाद में यहाँ वो स्टॉप हो जाता है। और ये फिर ये बैक्टीरिया जो, जो अंदर गए हैं वो नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करेंगे। लेकिन नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए, बैक्टीरिया के नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए एन एरोबिक मोड रिक्वायर्ड है, मतलब उसको एन एरोबिक मोड चाहिए। तो एक यहाँ पे एक नॉड्यूलेटेड स्ट्रक्चर बना देते हैं और इसमें एक मटेरियल निकलता है जिसको बोलते हैं लेग हीमोग्लोबिन। लेग माने लेग्यूमिनस हीमोग्लोबिन। वो लेग्यूमिनस हीमोग्लोबिन है वो ऑक्सीजन को अपने साथ बाइंड कर लेता है और बैक्टीरिया है उसको एनारोबिक कंडीशन प्रोवाइड कर देता है। जैसे ही एनारोबिक कंडीशन उसको मिलती है वो नाइट्रोजन फिक्सेशन स्टार्ट कर देता है। तो इस टाइप के जो रूट के मॉडिफिकेशन है उसको हम नॉड्यूलेटेड या नाइट्रो नॉड्यूलेटेड रूट बोलते हैं और ये स्पेशली नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए बनते हैं और ये स्पेशली हमको लेग्यूमिनेसी फैमिली में मिलते हैं, जो कि पीज माने मटर है, चने हैं यानी ग्राम है, उसमें सब में पाए जाते हैं। रिप्रोडक्शन माने जहाँ से दूसरा प्लांट ग्रो हो सकता है। तो नॉर्मली प्लांट दूसरा हमेशा सीड से ग्रो करता है या तो फिर बर्ड से ग्रो करता है, लेकिन इस केस में बर्ड है वो रेडिकल बर्ड माने रूट में से बर्ड निकलता है। और आईपीओमा स्वीट पोटैटो या तो फिर दालबर्गिया सिसो, जो कि हम सीसेम के नाम से ज़्यादा जानते हैं, सीसेम यानी जिस, जिससे फर्नीचर बनता है, वो वाला जो वुड है उसमें एक रेडिकल बर्ड, रेडिकल बर्ड रहता है। तो ये वाला अगर रूट है तो रूट में यहाँ पे एक छोटा सा बड में ऐसा डेवलप होता है, फिर यहाँ से प्लांट हम उसको काट के दूसरी जगह प्लांट कर सकते हैं, तो ये रिप्रोडक्शन के लिए भी काम कर सकता है। तो इस तरह के जो रूट के मॉडिफिकेशन है इसको हम रिप्रोडक्शन के लिए मॉडिफाइड रूट बोल सकते हैं। और ये बड है जो कि बड अगर देखिए, बड अगर रूट में डेवलप होता है तो उसको रेडिकल बड बोलते हैं, अगर लीफ में बड, बड डेवलप होता है तो उसको फोलियर बड बोलते हैं। तो ये वाला बड है वो रूट से डेवलप होता है तो इसको हम रेडिकल बड बोलेंगे। तो ये हुई हमारी टैप रूट मॉडिफिकेशन की बात। चार टाइप के हमने मॉडिफिकेशन देखे, एक तो स्टोरेज, रेस्पिरेटरी, नाइट्रोजन फिक्सेशन और रिप्रोडक्शन। अभी थोड़ी बात कर लेते हैं हम एडवेंटेजियस रूट की। एडवेंटेजियस रूट है वो एक्चुअली रेडिकल से डेवलप नहीं होते हैं और इसके बहुत से मॉडिफिकेशन होते हैं, जैसे इसमें टैप रूट में होते हैं, इसमें भी बहुत सारे मॉडिफिकेशन होते हैं। तो पहले देखते हैं स्टोरेज में। तो स्टोरेज में अगर ट्यूबर बनता है, ट्यूबर माने ये वाला अपना ग्राउंड है और यहाँ से कोई भी शेप का अगर ट्यूबर बनता है, लेकिन ये हिस्सा है वो रूट में से नहीं निकलता है, स्टेम के किसी पोर्शन से निकलता है, तो इसको हम एडवेंटिशियस, एडवेंटिशियस रूट में डालेंगे। और ये इसका एग्जांपल आईपीओमा बट, आईपीओमा बटाटा यानी कि स्वीट पोटैटो को हम पहचानते हैं। दूसरा फेसिकुलेटेड। फेसिकुलेटेड माने रूट है उसका जो यहाँ पे नोड होता है ऊपर वाले में, यहाँ से, ये मैं बहुत काफ़ी बड़ा बना रहा हूँ, इतना बड़ा नहीं होता है, छोटा बना लेते चलो इतना ही होता है, लेकिन इस टाइप के बड़े-बड़े स्ट्रक्चर निकलते हैं इसमें से, और ये पाया जाता है एस्पेरेगस में।
नॉड्यूल्स रूट, नॉड्यूल्स रूट एक जिंजर जिसको हम आंबा हल्दर गुजराती में बोलते हैं, एक जिंजर टाइप का, एक टर्मरिक टाइप का एक दूसरा एक ट्यूमर आता है जिसको हम गुजराती में आंबा हल्दर बोलते हैं। इंग्लिश में उसको मैंगो जिंजर के नाम से भी जाना जाता है, मैंगो जिंजर के नाम से जाना जाता है, और इसको बोलते हैं कुरकुमा अमांडा। ये इसका बायोलॉजिकल नेम है। तो ये वाला जो नॉड्यूल है वो इस तरह से कुछ डेवलप होता है, बीच में ऐसा डेवलप होता है, और ये वाला पोर्शन हम खाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। नॉर्मली ये विंटर सीजन में बहुत पाया जाता है, मेडिसिनल या आयुर्वेदिक मेडिसिन के तौर पे भी यहाँ बहुत लोग इस्तेमाल करते हैं इसको। मोरमोडिका, जिसका नाम सुनते ही आपके ज़ुबान पे कड़वाहट आ गई, वो वाला करेला। तो करेला के जो रूट होते हैं, जिसको इसका बायोलॉजिकल नेम मोरमाइडिका है, तो उसके जो रूट है उसमें एक बीडिंग स्ट्रक्चर रहता है, मतलब ऐसे बीडेड बनते हैं। ये सारे फूड स्टोरेज के ही स्ट्रक्चर है, तो सारे सारे फूड स्टोरेज के ही स्ट्रक्चर है। लेकिन ऐसे जैसे मोतियों वाली माला है, इस तरह का अगर रूट में स्ट्रक्चर मिलते हैं तो इसको बीडेड रूट बोलते हैं। और ये अपना क्लासिकल एग्जाम्पल करेला वाला मोर मोमाडिका। एक पालमेट, पालमेट यानी पंजा, पंजा टाइप की अरेंजमेंट रहती है जो ऑर्चिस में, जिसको ये वाला इस तरह से जैसे हाथ का पंजा है इसी तरह का ये पंजा बनता है, तो इसको पालमेट अरेंजमेंट बोलते हैं। और ये भी एक स्टोरेज के लिए एडवेंटिशियस रूट का मॉडिफिकेशन है। तो ये बात हो गई स्टोरेज की। अभी बात करते हैं मैकेनिकल सपोर्ट के लिए। तो मैकेनिकल सपोर्ट के लिए हमने सबने बेनियन ट्री तो देखा ही है। तो जो फाइकस बेंगालेंसिस है उसकी जो ब्रांचेस है बहुत हैवी है। मैंने आगे भी समझा दिया है, लेकिन फिर से समझा देते हैं कि इसकी ब्रांचेस बहुत हैवी रहती है, बहुत हैवी रहती है। तो एक दूसरी यहाँ से एक रूट निकलता है जिसको हम प्रॉप रूट के नाम से जानते हैं। फिर से ये ज़मीन में आके अड़ जाता है और फिर से ये इसको पूरा सपोर्ट दे देता है, और ये बाद में ये thick as as good as ये बड़ा वाला स्टेम काम करने लगता है।
बहुत सालों के बाद को आपको पता भी नहीं चलता है कि कौन सा मेन स्टेम है। तो ऐसा हमारे पास एक दो, एक तो फेमस जो कलकत्ता में मैंने आगे वाला फर्स्ट, अ, चैप्टर में भी बता दिया था कि जो आचार्य जगदीश बो-, चंद्र बोस गार्डन है उसमें एक बहुत बड़ा पेड़ है बनियन का, जिसमें बहुत सारे प्रॉप रूट है। तो ये प्रॉप रूट का क्लासिकल एग्जाम्पल है। फाइकस बेंगालेंसिस लिख लें, ठीक है। Ficus F I C U S ficus B बेंग बेंगालेंसिस। और दूसरा स्टिल्ट रूट। स्टिल्ट रूट के बारे में भी आप जानते हैं, किसने शुगरकन गन्ने नहीं खाए हैं, बहुत सारे गन्ने खाए हैं। जिसने गन्ने खाए हैं इसमें एंड के रूट में ऐसे वाले जो नोड है इसमें से इस तरह से रूट निकलते हैं और ग्राउंड पे लगे जाते हैं, इसको बोलते हैं स्टिल्ट रूट। तो ये गन्ना अपना शुगर केन फेमस है, मेज़ फेमस है, तो बहुत सारे रूट है स्टिल्ट में। पेंडेनस बहुत फेमस है, ये भी स्टिल्ट रूट के लिए फेमस है। पेंडेनस एक और चीज़ के लिए भी फेमस है, मल्टीपल मल्टीपल रूट कैप के लिए फेमस है। तो मल्टीपल रूट कैप माने क्या कि एक के एक पे एक कैप लगती है, लेकिन इसके ऊपर एक के ऊपर एक के ऊपर एक बहुत सारी कैप लगती है। तो ये पेंडेनस भी मल्टीपल रूट कैप के लिए भी बहुत फेमस है। तो हमने दो चीज़ की बात कर ली, स्टिल्ट रूट की और प्रॉप रूट की। अभी बटरेस रूट, तो <clears throat> बटरेस रूट क्या होता है? बटरेस रूट यानी स्टेम, ये अगर मेन रूट है, मेन रूट में यहाँ से अगर वर्ड हॉरिजॉन्टली एक रूट निकलता है जो एक्चुअली प्लांट को पूरा बैलेंस करने के लिए बाहर निकलता है, इसको बटरेसिंग रूट बोलते हैं। और बटरेसिंग रूट है वो फेमस तो एक्चुअली पीपल ट्री में ज़्यादा फेमस है। पीपल ट्री में अगर देखेंगे जिसको फाइकस रिलीजियोसा बोलते हैं, इसमें ज़्यादा फेमस है। तो ये वाला अगर रूट मेन रूट है तो यहाँ से जो निकलते हैं इसको बटरेसिंग बटरेस रूट बोलते हैं। और ये उसको वर्टिकल स्ट्रेंथ देने के लिए ऐसे हॉरिजॉन्टल जो रूट निकलते हैं स्टेम के बगल में, लेकिन ज़मीन के सतह पे ही निकलते हैं, तो इसको बटरेसिंग रूट बोलते हैं। फिर और एक दूसरा एग्जाम्पल है जिसको हम सेमल रू के नाम से जानते हैं। सेमल रू वाला जो पौधा होता है वो पौधा जिसको बॉम्बेक्स से नाम से भी जाना जाता है, बहुत सारे उसके नाम हैं, लेकिन सेमल रू वाला जो पौधा या ट्री होता है उसमें भी ये बटरेसिंग रूट मिलते हैं। फिर क्लाइंबिंग रूट, पोथास तो सबने देखा है, माने मनी प्लांट। तो मनी प्लांट में मनी प्लांट में अगर मनी प्लांट की कोई शाखाएं बनाए तो एक तरफ से एक पत्ता होता है और दूसरी तरफ इसका रूट निकलता है।
और इस पे ऐसे नोकीले कांटे रहते हैं जिससे वो क्लाइंबिंग करने में हेल्प करता है। और क्लाइंबिंग रूट का क्लासिकल एग्जांपल है मनी प्लांट, जिसको बायोलॉजिकल नाम पोथास है। एपीफाइटिक, एपीफाइटिक का मतलब मैंने आपको समझा दिया है कि एपीफाइटिक माने जो प्लांट के ऊपर ग्रो करता है, जहाँ भी एवरग्रीन फॉरेस्ट है, जो भी एवरग्रीन फॉरेस्ट है तो वहाँ बॉटम पे लाइट पहुँचने की कोई पॉसिबिलिटी नहीं रहती है। तो ये वांडा जैसे प्लांट क्या करते हैं कि वो प्लांट के ऊपर ही ग्रो कर लेते हैं और प्लांट के ऊपर से ही ग्रो करके अपना सन खाना बना, सनलाइट मिल ले लेते हैं और अपना खाना खुद बनाते हैं। They are not parasitic, लेकिन ये सनलाइट लेने के लिए दूसरे प्लांट पे ग्रो करते हैं, इसीलिए उसके रूट मॉडिफाइड होने इसीलिए ज़रूरी है क्योंकि उसको मॉइस्चर ऑब्जर्व करने के लिए अभी उसके पास लैंड नहीं है, तो उसका रूट में मॉडिफिकेशन होता है जिसको बोलते हैं वेलेमेन टिश्यू। वेलेमेन टिश्यू होने के या वेलेमेन होने के कारण वो पानी एब्जॉर्ब कर सकता है। और ये इस, इसका क्लासिकल एग्जाम्पल है वेंडा। होस्टोरियल यानी ये तो पैरासाइटिक ही है, मतलब रूट डेवलप करे, उसका जो रूट है वो मेन प्लांट में इस तरह से डेवलप करेगा कि इसका पूरा बॉडी बाहर निकलेगा और इसका जो वास्कुलर बंडल वाला है वो मेन प्लांट का वास्कुलर बंडल के साथ अपना काम मैच कर देगा इस तरह से। और फिर इसका खाना पीना सब ये बड़ा ये वाला प्लांट लेता रहेगा, कसकटा लेता रहेगा। ये वाला मेन प्लांट है, मेन प्लांट है और इस पे ये होस्टोरिया, और इस जो चीज़ जो रूट अंदर जाके ये जाइलम एंड फ्लोएम के साथ मैच कर देता है उसको हम होस्टोरिया बोलते हैं। अभी बात करते हैं फोटोसिंथेटिक की। तो बहुत से रूट ऐसे भी होते हैं जो फोटोसिंथेटिक होते हैं। फोटोसिंथेटिक माने ज़मीन के सतह पे ऑब्वियसली फोटोसिंथेटिक है तो उसको सनलाइट चाहिए, सनलाइट चाहिए तो ज़मीन पे रहना है। तो टिनोस्पोरा करके एक प्लांट है जो पूरा रूट ऐसे ज़मीन पे रहता है और ये पूरा फोटोसिंथेटिक रहता है, लेकिन इसको एंकर के लिए ऐसे, इसको एंकर के लिए छोटे-छोटे दूसरे हेप्टेरा करके एक स्ट्रक्चर निकलता है। तो इस टाइप के एक्चुअली ये पूरा ग्रीन होता है, ये वाला हिस्सा ग्रीन होता है और रूट है वो फोटोसिंथेटिक रूट है। तो ये हुई अपनी photosynthetic modification in case of adventitious root. तो यहाँ पे हमारा modification in case of tap root and in case of adventitious root ख़त्म होता है और हम आगे फिर नेक्स्ट पार्ट में जाएंगे। Thank you very much.